नमस्कार, Legal Observer में आपका स्वागत है। आज इन दिनों जो चुनाव चल रहे हैं, बात उन चुनाव की और चुनाव प्रचार की और चुनाव प्रचार में जो जुमले, जो आरोप, जो प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं, वो किस स्तर पे पहुंच गए हैं और कैसे उनमें देश के कानून और जो संवैधानिक प्रावधान हैं उनकी खुलेआम धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। पहले मटन, मछली, अब मंगलसूत्र। और ये किस स्तर पे? ये सीधे भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के स्तर पे हो रहा है। उनके ताज़ा बयान राजस्थान में जो उन्होंने बोला एक रैली में, उस पर खासा बवाल है। कांग्रेस और तमाम विपक्ष लामबंद हो गया है उस मामले पे और चुनाव आयोग के पास औपचारिक शिकायत दर्ज कर दी गई है। लेकिन इन सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या चुनाव आयोग कोई कार्रवाई करेगा या चुनाव आयोग जो है इस समय शेरो शायरी की कोई किताब ढूंढ रहा होगा ताकि जब विपक्ष के लोगों का या पत्रकारों का जब उनसे सवाल होगा इस बारे में, जब भी कभी वो मौका आए जब पत्रकार उनसे सवाल पूछेंगे तो वो इन सवालों का जवाब किसी शेरो शायरी से देंगे। मुद्दा गंभीर है।
उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। इसका मतलब ये संपत्ति इकट्ठी करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे, घुसपैठियों को बांटेंगे। क्या आपकी मेहनत की कमाई का पैसा घुसपैठियों को दिया जाएगा? आपको मंजूर है ये? ये कांग्रेस का मैनिफेस्टो कह रहा है कि वो माताओं बहनों का सोने का हिसाब करेंगे, उसकी जड़ती करेंगे, जानकारी लेंगे और फिर उस संपत्ति को बांट देंगे और उनको बांटेंगे जिनको मनमोहन सिंह जी की सरकार ने कहा था कि संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। भाइयों बहनों, ये अर्बन नक्सल की सोच, मेरी माताओं बहनों, ये आपका मंगलसूत्र भी बचने नहीं देंगे, यहां तक जाएंगे। मैं कहने।
किस तरह से बांटा जा रहा है देश को और किस स्तर पे। अगर आपने प्रधानमंत्री के वो बयान सुने हैं तो फैसला आप ही कीजिए कि क्या ये वाकई सीधा सीधा उल्लंघन है या नहीं है।
कानून तो सबके लिए बराबर है। मामला अब ये चुनाव आयोग तक पहुंच चुका है। 15-16 कंप्लेंट कांग्रेस ने चुनाव आयोग को दी है। अभिषेक मनु सिंघवी और कांग्रेस का एक प्रतिनिधिमंडल देकर आया है। और भी जो विपक्षी दल हैं उन्होंने इसकी आलोचना की है। उम्मीद है, पूरी पूरी उम्मीद है कि आने वाले समय में, कुछ दिनों में ये मामला चुनाव आयोग से निकलकर पुलिस या अदालत के दरवाजे भी पहुंचेगा, अदालत की कसौटी पर जरूर पहुंचेगा। चुनाव आयोग से मुझे नहीं लगता कि किसी को उम्मीद है। चुनाव आयोग से कोई उम्मीद है? उम्मीद है आपको लगता है कि चुनाव आयोग की रीढ़ की हड्डी कायम है, वो कर पाएगा इस वक्त? हालांकि प्रधानमंत्री जी ने अभी थोड़े ही दिन पहले, कोई दो तीन दिन पहले जो इंटरव्यू दिए उन्होंने अलग अलग टीवी चैनलों को, एशिया नेट को, दैनिक थांती को, एएनआई को, उनमें कई जगह ये बात उठी है जहां उन्होंने कहा कि हमने तो किसी संस्था के ऊपर कोई अंकुश नहीं रखा, हमने तो स्वतंत्रता दी है। कांग्रेस के टाइम में जो चुनाव आयोग में लोग बने वो बाद में राज्यसभा में गए, मंत्री भी बने। उनका इशारा कांग्रेस के ऊपर इस बात का था कि कांग्रेस ने अपने लोग चुन चुन के बैठाए। ठीक है, ये जो घटना है इस पर कोई भी बोल सकता है क्या? मतलब प्राइमा फेसाई साफ साफ है, प्राइमा फेसाई बिल्कुल क्लियर है कि ये वायलेशन ऑफ लॉ है, ये हेट स्पीच के दायरे में आएगा। इसके पहले ऐसे कई उदाहरण मौजूद हैं कानून में, और कानून के दिग्गज आपके सामने अगले एक दो दिन में पहुंच जाएगा मामला। चुनाव आयोग एक तरफ शिवसेना को नोटिस भेजता है कि वो अपने थीम सॉन्ग से हिंदू और भवानी शब्द हटा दे। उनका एक थीम सॉन्ग जारी हुआ है, उद्धव ठाकरे वाली शिवसेना, जिसका सिंबल, जिसकी पहचान, वो सब कुछ, वो जो दूसरा धड़ा है एकनाथ शिंदे वाला, उधर चला गया है। तो इन्होंने अपना एक नया सिंबल मशाल का जारी किया, उसके साथ एक थीम सॉन्ग चुनाव के लिए, चुनाव प्रचार के लिए जारी किया। उसमें ये भवानी और हिंदू शब्द है। अब अगर हिंदू और भवानी शब्द इसको चुनाव आयोग मानता है कि ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का, पब्लिक रिप्रेजेंटेशन एक्ट जो है उसका, चुनाव आचार संहिता का, चुनाव के दौरान जो भी दिशा निर्देश चुनाव आयोग ने देश के संविधान और कानून के तहत अंतर्गत जारी किए हैं उनका उल्लंघन है, तो क्या ये बात प्रधानमंत्री जी पर लागू नहीं होती? बताइए, होती है ना। चुनाव आयोग ने जो सबके लिए एक मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की बात कही है, जो सबके लिए हिदायत जारी की है, आपको याद होगा एक कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की एक उम्मीदवार हैं, अभिनेत्री हैं, बड़ी अपने ज़माने की मशहूर हेमा मालिनी जी, उनके बारे में एक टिप्पणी कर दी, उसको लेकर उनको नोटिस जारी हुआ, उनके ऊपर कार्रवाई भी हो गई, उन पर पाबंदी भी लगा दी गई। उससे पहले बाला साहब ठाकरे के ऊपर उनको छः साल के लिए चुनाव लड़ने से अयोग्य घोषित किया था। उनकी टिप्पणियां भी पब्लिक डोमेन में हैं, जो उन्होंने बात तब कही थी। अब आज प्रधानमंत्री के स्तर पर यदि वायलेशन होगा तो हम आम नागरिक से कैसे उम्मीद करेंगे? आप किस तरह की बात कह रहे हैं?
ये कहां से स्वीकार हो सकती है? इस पे तो मुकदमा अगर होगा कहीं भी तो क्या गलत है उसमें? तो मुकदमे वाली बात ही बनती है। जरा आप सनातन के ऊपर दिए गए बयान को लेकर के तमिलनाडु के एक मुख्यमंत्री के बेटे जो कि मंत्री पद पर हैं, विधायक हैं, चुने गए हैं, वो एक पर्सनल मीटिंग या पब्लिक मीटिंग में कोई भी ऐसी बात कहते हैं जिस पर आपत्ति होती है, अदालत में मामला चल रहा है, पुलिस में शिकायत दर्ज हुई है और उनकी इस बात को कोई आ, स्वीकार नहीं कर सकता, किसी भी धर्म के बारे में हो, किसी भी समुदाय के बारे में हो। मतलब एक फिल्म का छोटा सा गाना होता है, उस पर लोगों की भावनाएं आहत हो जाती हैं, मुकदमा दर्ज हो जाता है। तो फिर कानून के हिसाब से क्या होना चाहिए? कानून ना काम करे। जब कानून सबके लिए बराबर है, लगातार ये बात उठ रही है, विपक्षी नेता जो ईडी के मामले में, पीएमएलए के मामले में जेलों में हैं, जब उनकी बात उठाता है विपक्ष तो कहा जाता है कानून सबके लिए बराबर है। जैसे फिलहाल दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में हैं, उनके खान पान को लेकर बात हो रही है, उनको जमानत देने को लेकर, उनको इंसुलिन को लेकर के जो पूरी बहस और जो पूरा घटिया स्तर की वो चल रही है, उसमें जब भी कोई दलील उठती है तो ये उठता कि नहीं कानून तो सबके लिए बराबर है, वो मुख्यमंत्री हो किसी और के लिए बराबर है। तो अब ये जब कानून की बात आती है तो वो क्या कानून देश के एक नागरिक नरेंद्र मोदी के लिए अलग है? केवल इसलिए क्योंकि वो नागरिक भारत का प्रधानमंत्री भी है, लेकिन वही नागरिक एक उम्मीदवार भी तो है, तो क्या उसके लिए कानून की जो परिभाषाएं हैं वो अलग हो जाएंगी? तो कुछ नहीं। तो ये दोहरे मापदंड कब कैसे चलेगा, कैसे चलेगा? एक बात तो यही है। और दूसरी बात, जैसे मैंने कहा कि किस स्तर की बात हम कर रहे हैं, कि हम किस तरह का डर पैदा कर रहे हैं, किस तरह का खौफ पैदा कर रहे हैं, तो ये चुनाव की राजनीति से बड़ा मामला है। मतलब समुदायों को लड़ाकर, हिंदू मुसलमान कराकर बांट दो और उस स्तर पे, और फिर आप बात करो कि नहीं हम तो सेक्युलर हैं, कैसे, कब तक? तो देखिए आने वाले दिनों में देखना दिलचस्प है। चुनाव आयोग से तो शायद ही किसी को उम्मीद होगी कि वहां से आप कार्रवाई छोड़िए, वहां से तो कोई नोटिस भी जारी हो जाए तो उसे बहुत बड़ी बात मानी जाएगी, क्योंकि संस्थाओं की क्रेडिबिलिटी क्रेडिबिलिटी नाम की चीज़ तो कहाँ है अभी इन समय संस्थाओं में। जो आरोप ED, CBI, election commission, income tax और तमाम दूसरी संस्थाओं पर लग रहे हैं वो आपके सामने हैं ही। देश उन्हीं सबसे जूझ रहा है और उम्मीद करते हैं कि ये जो चुनाव है इसमें देश की जनता एक तरह से अपना निर्णय, अपना फैसला, अपनी राय, अपनी स्वीकृति, सहमति या आक्रोश या असहमति इस बार जो मतदान के जरिए जाहिर करेगी, वो उसी का एक प्रतीक होगा, उसी का एक परिचायक होगा, उसी का फैसला होगा। तो वो तो प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, फेज वन हो चुका है, बाकी फेज में आने हैं। लेकिन ये मामला, ये जो हेट स्पीच का मामला है, क्योंकि इसमें कई लोगों को सजा हुई है, कई लोगों को इसमें नुकसान उठाना पड़ा है, कई लोगों पर, तो लेवल प्लेइंग फील्ड तो सबके लिए होनी चाहिए ना, केवल एक व्यक्ति विशेष के लिए तो अलग नहीं होगी। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, हमें अपनी राय से अवगत कराइए और बने रहिए लीगल ऑब्जर्वर के साथ। जैसे ही इस मामले में अगला कोई अपडेट होगा हम आपको सूचित करेंगे। हमें सब्सक्राइब कीजिए, हमें शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। नमस्कार।